दोस्तों फ़ोन तो लॉन्च होते रहते हैं, बहुत सारी कंपनीज़ हैं, बहुत सारे फ़ोन्स लॉन्च होते हैं, लेकिन जब फ़ोन लॉन्च होता है OnePlus जैसी बड़ी ब्रांड की तरफ से तो एक डिफरेंट सा एक एक्सपीरियंस देखने को मिलता है, क्योंकि OnePlus की जो ब्रांड वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा है। जैसे कि हमको एप्पल की देखने को मिलती है और सैमसंग के जो फ्लैगशिप जो फ़ोन्स होते हैं थोड़े महंगे वाले, तो उसमें भी जब वाले फ़ोन जब लॉन्च होते हैं तो एक डिफरेंट सा एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। तो OnePlus ने बेसिकली यहाँ पे OnePlus Nord CE 3 Lite 5G phone launch कर दिया है। नाम काफ़ी लंबा है, फीचर्स भी अच्छे हैं। और अगर यहाँ पे iQOO Z7 5G की बात करें तो iQOO भी एक ऐसी ब्रांड है जो कि यहाँ पे वीवो की सब ब्रांड है बेसिकली, लेकिन ये हार्डवेयर वाइज ये बहुत ही ज़्यादा सही काम कर रहे हैं, तो उस हिसाब से इनके भी फ़ोन्स काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी होते हैं। तो आज की इस video में हम इन दोनों के बीच में कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा स्मार्टफोन सही रहने वाला है।
दोस्तों latest unboxings and tech related videos देखने के लिए मेक श्योर के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।
हम लोग यहाँ पे video की स्टार्टिंग करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो आपको OnePlus में 6.72 इंचेस का काफ़ी बड़ा डिस्प्ले का साइज़ मिल जाता है। तो आप लोग अगर इसमें कंटेंट वॉच करेंगे, गेम वेम खेलेंगे तो काफ़ी मज़ा आएगा, लेकिन फ़ोन थोड़ा सा आपको बल्कि फील होगा। लेकिन अगर iQOO Z7 की बात करें तो इस वाले फ़ोन का साइज़ बहुत ही ज़्यादा कम है, आपको सिर्फ और सिर्फ 6.38 इंचेस का डिस्प्ले मिल जाता है। तो फ़ोन का फॉर्म फैक्टर काफ़ी कमाल का होने वाला है। बाकी दोनों फुल एच डी हैं, लेकिन आपको OnePlus में एक एल सी डी पैनल मिलता है, बेसिकली एक I P S L C D panel है, और वही जगह iQOO में आपको बेसिकली एक एमोलेड पैनल देखने को मिल जाता है। और डिफरेंस आपके सामने है, जो एमोलेड जो पैनल होते हैं वो कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे शो करते हैं, ब्लैक जो होते हैं काफ़ी ज़्यादा डीप ब्लैक होते हैं, बहुत ज़्यादा ब्लैक होते हैं। इसके बाद जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है, आपको OnePlus में एक I P S L C D panel है, इसलिए आपको 120 हर्ट्ज़ का हायर स्क्रीन रिफ्रेश मिल जाता है इस वाले प्राइस पॉइंट पे, जो कि आपका डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा स्मूथ फील होगा। लेकिन iQOO में एमोलेड पैनल है तो यहाँ पे कॉस्ट कटिंग की गई है, यहाँ पे 90 हर्ट्ज़ का ही हमको मिलता है। इसके बाद यहाँ पे ब्राइटनेस को लेकर के iQOO ने काफ़ी सही काम किया है, 1300 निट्स की हमको इसमें ब्राइटनेस मिल जाती है। इसकी आउटडोर विजिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा कमाल की रहने वाली है। लेकिन अगर OnePlus की बात करें तो यहाँ पे 618 इसकी ब्राइटनेस है, तो outdoor visibility kind of decent सी रहेगी। बाकी जो HDR का सपोर्ट है वो आपको OnePlus में देखने को नहीं मिलता, क्योंकि इसकी जो चिपसेट है वो HDR को सपोर्ट नहीं करती। बाकी यहाँ पे iQOO में आपको HDR10 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो देखा जाए अगर आपको एक डिस्प्ले बड़ा साइज़ का चाहिए हो और आपको 120 हर्ट्ज़ का अगर आपको एंजॉय करना हो तो फिर ये वाला फ़ोन आपके लिए सही रहने वाला है। देखा जाए अगर आपको यहाँ पे कंटेंट वॉचिंग के लिए अगर आपको एक अच्छा फ़ोन चाहिए तो फिर iQOO वाला फ़ोन सही रहने वाला है। अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें चिपसेट की, तो आपको यहाँ पे बेसिकली OnePlus में क्वालकॉम की तरफ से आने वाली स्नैपड्रैगन 695 मिल जाती है, 6 एन एम पे बेस्ड है, जिसके एंटुतु स्कोर आपको कुछ तीन लाख सत्तर हज़ार, सत्तर हज़ार के आसपास देखने को मिल जाते हैं। बाकी अगर यहाँ पे बात की जाए iQOO की, तो यहाँ पे आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 920 मिल जाती है, ये भी 6 एन एम पे बेस्ड है। इसके एंटुतु स्कोर आपको कुछ 5 लाख तक की देखने को मिल जाते हैं। तो देखा जाए तो परफॉर्मेंस वाइज डेफिनेटली जो iQOO वाली जो चिपसेट है वो ज़्यादा पावरफुल है। अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें सॉफ्टवेयर की, तो यहाँ पे नो डाउट जो OnePlus का जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है, हालांकि ये लोग ओप्पो का जो कलर ओएस है उससे मर्ज कर गए हैं, लेकिन फिर भी इनका जो एक्सपीरियंस है, इनका जो यूज़र इंटरफेस है, स्मूथनेस है, वो आपको काफ़ी सही मिल जाएगी। आपको इसमें ऑक्सीजन ओएस मिल जाता है, एंड्रॉइड 13 पे बेस्ड है, और iQOO में बेसिकली वीवो का ही सॉफ्टवेयर पड़ा हुआ है जो कि फन टच ओएस है, ये भी एंड्रॉइड 13 पे बेस्ड है। और फन टच ओएस में हम लोग जानते हैं थोड़ा बहुत बग्स हैं अभी, तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के लिए आप लोग डेफिनेटली OnePlus की तरफ जाइए। बाकी अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें बैटरी बैकअप और चार्जिंग की, तो डेफिनेटली यहाँ पे जो OnePlus का जो बैटरी बैकअप है वो सही रहने वाला है, क्योंकि पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और 80 वॉट का एक सुपर फास्ट चार्जर आपको इसमें इस वाले प्राइस पॉइंट पे इन द बॉक्स में मिल जाता है। लेकिन फ़ोन हालांकि 67 वॉट की ही चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बाकी iQOO में आपको बैटरी का साइज थोड़ा कम मिलता है, four thousand five hundred M H की बैटरी मिलती है और चार्जर भी थोड़ा कम वॉट का मिलता है, 44 वॉट का मिलता है। तो बैटरी और चार्जिंग डेफिनेटली OnePlus में ही सही है। अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें कैमरास की, तो OnePlus में आपको 108 मेगापिक्सल का एक हाई रेजोल्यूशन वाला आपको इसमें मेन कैमरा मिल जाता है और बाकी के दो लेंस आपको यूजलेस से देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर iQOO की बात करें तो यहाँ पे हमको 64 मेगापिक्सल का कैमरा तो जरूर मिलता है, लेकिन हमको ये कि ये OIS के साथ मिलता है। OIS के बेसिकली यहाँ पे दो यूज़ होते हैं। पहली बात तो जो, जो मतलब वीडियो में स्टेबिलिटी जो प्रोड्यूस करना होता है वो तो होता ही है, लेकिन ये नाइट फोटोग्राफी भी काफ़ी ज़्यादा कमाल की कर देता है। और बाकी इसमें भी दूसरा यूजलेस है। बाकी अगर वीडियो शूट की बात की जाए तो OnePlus में आपको सिर्फ और सिर्फ फुल एचडी तक ही मिलता है, क्योंकि जो चिपसेट है इसकी वो कैपेबल नहीं है फोर के रिकॉर्ड करने के। लेकिन जो iQOO में यहाँ पे ऑप्शन भी दे रखा हुआ है फोर के वीडियो शूट करने का। बाकी सेल्फी की बात करें तो आपको दोनों में सोलह सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाती है, इसमें आप लोग वीडियो शूट दोनों में फुल एचडी तक ही कर पाएंगे। अब फाइनली यहाँ पे ये बात आती है कि कैमरे के लिए किस वाले फ़ोन की तरफ जाना चाहिए, तो डेफिनेटली iQOO वाला फ़ोन काफ़ी सही रहेगा, क्योंकि वहाँ पे आपको फोर के तक की वीडियो शूट करने का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको डिटेल्स काफ़ी सही मिल जाएंगी वीडियो रिकॉर्डिंग में। प्लस यहाँ पे OIS का सपोर्ट मिल जाता है, तो यहाँ पे आपको स्टेबिलिटी हो गई, नाइट फोटोग्राफी हो गई, वो डेफिनेटली आपकी iQOO में बेटर रहेगी। हालांकि आपको OnePlus में एक हाई रेजोल्यूशन वाला कैमरा मिल जाता है, उसका काम सिर्फ इतना ही होगा कि वो आपको बेटर डिटेल्स प्रोवाइड कर ले। अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें सिक्योरिटी की, तो आपको दोनों में फेस अनलॉक ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन आपको OnePlus में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, लेकिन आपको iQOO में बेसिकली इन डिस्प्ले मिल जाता है। तो यहाँ पे iQOO ने अगेन काफ़ी सही काम किया है। अगर यहाँ पे बात की जाए कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स की, तो यहाँ पे OnePlus winner है, क्योंकि यहाँ पे आपको 5G के बैंड्स भी ज़्यादा मिल जाते हैं और इसमें आपको दो स्पीकर का सपोर्ट मिल जाएगा। अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें बिल्ड क्वालिटी की, तो दोनों ही में आपको काफ़ी बेसिक सी मिलती है, प्लास्टिक का बैक मिलेगा और प्लास्टिक के फ्रेम देखने को मिल जाते हैं। वेरिएंट और रेट में आपको बेसिकली यहाँ पे दोनों फोन दो दो वेरिएंट में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे अब अगर फाइनली मैं अगर अपनी बात करूँ तो फिर OnePlus वाला फोन आप लोग तभी लीजिए जब आपको डिस्प्ले बड़ा चाहिए हो, 120 हर्ट्ज का चाहिए हो। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस OnePlus में काफ़ी सही रहने वाला है। बाकी जो इसमें बैटरी चार्जिंग है वो भी यहाँ पे काफ़ी कमाल का है। लेकिन अगर iQOO की बात करें तो इसकी लिस्ट थोड़ी सी और लंबी है, जैसे कि जो डिस्प्ले है वो थोड़ा सा छोटा है, तो अगर आपको छोटे फ़ोन पसंद आते हैं तो फिर आप लोग इसकी, इसकी तरफ जा सकते हैं। एमोलेड पैनल मिल जाता है। बाकी इसमें जो ब्राइटनेस है, HDR का सपोर्ट है, ये प्रीमियम फीचर्स आपको इसमें काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। बाकी जो इसकी चिपसेट है वो थोड़ी सी और ज़्यादा पावरफुल है। और बाकी जो कैमरे का सेटअप है आपको OIS जैसा ही प्रीमियम फीचर मिल जाता है, तो डेफिनेटली आप लोग इसी की ही तरफ जाइए कैमरे को लेकर के। बाकी in display fingerprint sensor again ये भी एक प्रीमियम फीचर हमको इसमें देखने को मिल जाता है। और बाकी यहाँ पे ये थोड़ा सा सस्ता भी है iQOO का फ़ोन, तो ये भी चीज़ आपको इसमें काफ़ी सही मिल जाती है। तो I hope कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं।